आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आपके अच्छे स्वास्थ्य के लिए मित्रों एक और प्लांट की चर्चा करेंगे। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे badi_chandrika Rauvolfia_tetraphylla. इसकी फ्रूटिंग अवस्था में आप देख रहे होंगे और rauvolfia_tetraphylla को देखने के लिए आप देखेंगे कि चार चार के पेड़ में लीव्स इस पे लगे हुए हैं और सुंदर इसके रेडिश फ्रूट्स आप देख रहे हैं। रोवोल्फिया सर्पेंटिना इसका ही फैमिली, इसी जीनस का एक और स्पीसीज होता है, लेकिन ये है rauvolfia_tetraphylla, apocynaceae फैमिली का प्लांट है। गुण काफ़ी हद तक रोवोल्फिया सर्पेंटिना जैसे ही हैं। और मित्रों इसको wild snake रूट भी कहते हैं। इसकी जो roots होती हैं नीचे वो स्नेक की तरह से होती हैं और वाइल्ड स्नेक रूट कहते हैं, बड़ा साइज़ हो जाता है। मित्रों आप देखेंगे कि इसकी जो roots होती हैं वो स्नेक पॉइजनिंग में भी इस्तेमाल करते हैं। स्नेक पॉइजनिंग के केस में इसकी roots का पाउडर हम लोग दिन में दो बार देते हैं, पाँच पाँच ग्राम। और साथ ही साथ इसके बीज, इसके पत्र, इसकी रूट, इसका पंचांग जो भी आपको मिल जाए उसका पेस्ट बनाकर जहाँ पे स्नेक बाइट हुआ है उस स्थान पे आप लगा दीजिए। आप इनका काढ़ा बनाकर घाव को वॉश भी कर सकते हैं और साथ ही साथ डिकॉक्शन भी इसका पीते रहना चाहिए। स्नेक पॉइजनिंग में बहुत अच्छा कार्य करता है। मित्रों इसका प्रोपेगेशन हम लोग बीज के माध्यम से भी करते हैं, cutting के माध्यम से भी करते हैं और roots के माध्यम से भी करते हैं। commercial पर्पस से हम लोग roots के माध्यम से करना अच्छा रहता है, टाइमली हमारी क्रॉप आ जाती है। अठारह महीने के अंदर इसकी क्रॉप तैयार हो जाती है। सेफेस्ट hypertension को ठीक करने वाला ये प्लांट है। बढ़ा हुआ blood_pressure होता है, blood के अंदर triglycerides का लेवल को कंट्रोल करता है, तनाव को दूर करने का कार्य करता है, अच्छी नींद को लाने का कार्य करता है, diabetes को भी ठीक करने का कार्य करता है, कार्डियोवास्कुलर disorders उनको भी ठीक करने का कार्य करता है। शरीर के वाइटल ऑर्गन्स पे इसकी एक्टिविटी होती है, लीवर, ब्रेन, हार्ट, इन सब में बहुत अच्छा इनको स्ट्रेंथ देते हुए, इनका प्रोटेक्शन करते हुए, टॉक्सिन्स को बाहर निकालते हुए अच्छी लॉन्गिविटी देने का कार्य करता है। मित्रों अब विधिवत हम थोड़ा-थोड़ा समय का ध्यान रखते हुए आज जानेंगे कि इसके पत्र का आप, इसके पत्र और इसके फ्रूट्स, इसका आप काढ़ा बनाकर अगर गार्गल करते हैं तो toothache की समस्या ठीक हो जाती है। दांतों का दर्द, गम ब्लीडिंग या स्वेलिंग जो भी हो आसानी से ठीक हो जाती है। फीवर हो चाहे हेडेक की समस्या हो गई हो, इसके पत्र का पेस्ट बनाकर फोरहेड पे लगाइए, देखेंगे कि आधे घंटे के अंदर आसानी से फोरहेड की समस्या भी ठीक हो जाती है। इसके अंदर पाए जाने वाले कई प्रकार के alkaloids जो होते हैं वो hypertension को ठीक करने में और anxiety को कम करने में, साउंड sleep को देने में कार्य करते हैं। मित्रों लीवर की प्रॉब्लम के कारण कई बार dropsy की समस्या हो जाती है, लीवर में टॉक्सिन्स बहुत जम जाते हैं, dropsy के अंदर पेट में पानी भर जाता है जिसको हम जलोदर कहते हैं। ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम होती है और एंटीबायोटिक से भी कंट्रोल नहीं होती है। इसके निदान के लिए भी आप इसकी रूट का पाउडर शहद के साथ सेवन कर सकते हैं, dropsy की समस्या भी ठीक हो जाती है। तीन से चार ग्राम दिन में दो बार लेना चाहिए। और अधिक परामर्श के लिए हमसे आप संवाद भी कर सकते हैं। varicose की अगर समस्या होती है तो इसके पत्र का पेस्ट बनाना चाहिए और varicose-veins जहाँ पे दर्द कर रही होती हैं वहाँ पे उसको अप्लाई कर देना चाहिए। आसानी से varicose-veins की समस्या ठीक हो जाती है। Immunomodulator का कार्य करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाते हुए, शरीर के टॉक्सिन्स को निकालते हुए और आपके अच्छी इम्यूनिटी देने का कार्य करता है। बॉडी की इम्यूनिटी जब अच्छी हो जाती है तो हमारे वाइटल ऑर्गन्स को स्ट्रेंथ मिलती है और लॉन्गेविटी को हम लोग प्राप्त करते हैं। मित्रों, इसकी बेरीज आप ग्रीनिश, रेड और डार्क कलर के देख रहे होंगे। पकने के बाद डार्क ब्लैक कलर के हो जाती हैं। इनके माध्यम से भी इसको हम लगा सकते हैं और इन बेरीज़ का उपयोग भी हम लोग इसका एक्सट्रैक्ट हम निकाल लेते हैं तो इसका एक्सट्रैक्ट इन्फ्लामेशन को कम करने वाला होता है। मोच हो वहाँ भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, इसके तेल को आप अप्लाई कर सकते हैं, मोच को ठीक करने वाला भी होता है। तो होलिस्टिक health के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए आप इसको यूज़ में ला सकते हैं। lifestyle मैनेजमेंट के लिए बहुत अच्छा प्लांट है rauvolfia_tetraphylla। बढ़ते हुए मानसिक तनाव, anxiety, hypertension, blood pressure, diabetes, ये आजकल कॉमन समस्याएं हो गई हैं साथियों। इनके रेमिडिएशन के लिए ये प्लांट आप घर में बड़े गमले के अंदर लगा सकते हैं। बीज अगर मिल जाए तो बीज से लगा लीजिए, cutting से लगा लीजिए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। अगर आपको roots नहीं मिल पा रही हैं तो आप दो से तीन पत्र का काढ़ा बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। काढ़े में आवश्यकता अनुसार आप शहद ज़रूर मिला लें और काढ़े को धीमी आंच पे बनाएं, इस बात का ध्यान रखिए। और अधिक जानकारी के लिए हमसे आप व्हाट्सएप के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से कम्युनिकेट कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अच्छे स्वास्थ्य के लिए कल फिर मिलेंगे सुबह साढ़े छः बजे एक नए समाधान के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।